अस्सलाम वालेकुम, welcome to codanics। 90 days englishspeaking course के डे 15 में आज हम use of WH family question words को देखेंगे कि हम उनको किस तरीके से सेंटेंसेस में यूज कर सकते हैं। अब हमारे पास क्वेश्चन रेज होता है कि WH फैमिली वाले क्वेश्चन वर्ड्स कौन-कौन से हैं। वो है what, when, where, whose, whom, with whom, और इस तरह के हमने एक पूरा लेक्चर जो है उस पर बनाया है कि WH वाले वर्ड्स कौन-कौन से हैं। आप पहले उस वीडियो को देखें ताकि आपको WH वाले वर्ड्स का पता लगे, उसके बाद इस वीडियो को देखें। अब लेक्चर को स्टार्ट करते हैं कि WH फैमिली वाले जो वर्ड्स हैं हम उनको किस तरीके से यूज कर सकते हैं। सबसे पहले आता है जी, हमने किसके अकॉर्डिंग देखने हैं। पहले हम देखेंगे सिंपल सेंटेंसेस जो प्रेजेंट टेंस के हैं उनकी कैटेगरी वन। कैटेगरी वन क्या है? आप इससे पहले वाले लेक्चर में डे 14 के लेक्चर में कैटेगरीज जो हैं सिंपल सेंटेंसेस की वो आप देख चुके हैं। दो कैटेगरीज होती हैं जिसमें कैटेगरी वन और कैटेगरी टू है, उसमें हमने डिवाइड किया हुआ है। अब कैटेगरी वन के जो सिंपल सेंटेंसेस हैं उनकी पहचान जो है हम क्विक रिवाइज करते हैं इनको। है, हैं, हूं, हूं आता है। इज एम आर इसका जो है ऑक्सिलरी वर्ब आता है अफर्मेटिव के लिए, और अगर इसका हमने नेगेटिव बनाना हो कैटेगरी वन का तो उसके लिए आता है is not, am not, are not. ये है कैटेगरी टू। हैज बीन और हैव बीन, वहां पे ऑक्सिलरी verbs आते हैं और ऑक्सिलरी verbs के साथ हैज नॉट बीन और हैज हैव नॉट बीन जो है ये हमारे नेगेटिव सेंटेंसेस में यूज होते हैं। सेंटेंस स्ट्रक्चर को जल्दी से देख लेते हैं। अफर्मेटिव के लिए है जो हमारे पास टेंस के सेंटेंसेस हैं उनकी सेंटेंस स्ट्रक्चर जो है वो subject plus is am are, जिसको हम हेल्पिंग वर्ब बोलते हैं, प्लस ऑब्जेक्ट आता है। नेगेटिव के लिए सब्जेक्ट के साथ इज एम आर और प्लस नॉट का यूज होता है और ऑब्जेक्ट यूज होता है, क्योंकि जो हमारे पास नॉट है नेगेटिव सेंटेंसेस के लिए वो हम हेल्पिंग वर्ब के बाद यूज करते हैं। इंटेरोगेटिव में WH वाला क्वेश्चन वर्ड अगर है तो वो पहले यूज होगा, अगर नहीं तो पहले आएगा हमारा हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट। अगर हमने नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनाना है तो उसके लिए हमारे पास WH वाला फैमिली वर्ड जो है वो आएगा, उसके बाद is am are helping verb आएगा, subject plus not plus object. अब यहाँ पे इंटेरोगेटिव और नेगेटिव इंटेरोगेटिव वाले जो सेंटेंसेस हैं उनमें डिफरेंस क्या है सेंटेंस स्ट्रक्चर में। अगर आप यहाँ पे देखें तो जो हमारे पास इंटेरोगेटिव सेंटेंस स्ट्रक्चर है उसमें हेल्पिंग वर्ब के बाद सब्जेक्ट आया है और ऑब्जेक्ट आया है। जब हमने नेगेटिव इंटेरोगेटिव बनाना है तो नॉट जो है वो हेल्पिंग वर्ब के बाद नहीं यूज होगा, बल्कि नेगेटिव का जो नॉट है वो हमारे पास सब्जेक्ट के बाद यूज होगा। जैसे यहां पे है W H plus is am are plus subject plus not plus object. ये आपने जहन नशीन रखना है इस चीज को कि नॉट जो है नेगेटिव इंटेरोगेटिव में सब्जेक्ट के बाद यूज होगा। इनके कुछ एग्जांपल्स भी हम देखेंगे आगे।
उसके बाद कुछ केसेस ऐसे होते हैं जहां पे जो WH वाला क्वेश्चन वर्ड है वो एज ए सब्जेक्ट यूज होता है, ना कि as a question word use होता है। तो वो जो स्पेशल केस आ जाता है उसमें जो WH वाला क्वेश्चन वर्ड है वो एज ए सब्जेक्ट यूज होता है और उसके अलावा सब्जेक्ट नहीं आता, और उसके बाद आता है helping verb, is, am, are और ऑब्जेक्ट। जब हमने इन स्पेशल केसेस वाले जो WH word हैं जो सब्जेक्ट का काम कर रहे हैं, हमने उनको एज एन इंटेरोगेटिव सेंटेंस लेना, और जब हम इसका नेगेटिव बनाएंगे उसके लिए क्या हम यूज करेंगे, WH वाला जो क्वेश्चन वर्ड है जो एज ए सब्जेक्ट यूज आ रहा है वो, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब आएगा हमारे पास इज, एम, आर, उसके बाद प्लस नॉट और ऑब्जेक्ट यूज होगा। ये थोड़ी सी कंप्लेक्स सी एक, अ, स्ट्रक्चर है WH वाले केस की, लेकिन इसका आपने डिफरेंस जो है वो हमेशा याद रखना है। इजीली बताया गया है कि जब WH वाला वर्ड जो है आएगा एज अ सब्जेक्ट तो वहां पे उस सेंटेंस में सब्जेक्ट जो है वो उसके अलावा मौजूद नहीं होगा। बाकी सेंटेंस स्ट्रक्चर जो इंटेरोगेटिव और नेगेटिव इंटेरोगेटिव वाले सेंटेंसेस हैं सेम उसी तरीके से है। हम बात करी जा रहे हैं WH, WH वाले क्वेश्चन वर्ड, WH वाले क्वेश्चन वर्ड, WH वाले क्वेश्चन वर्ड। बात यह है कि क्वेश्चन वर्ड तो हमें पता लग गया, सेंटेंस स्ट्रक्चर भी हमें पता लग गया। अब बात यह होती है कि क्वेश्चन ये राइज होता है कि भाई हमने WH वाला क्वेश्चन वर्ड यूज कहां करना है। बात यह है कि when and where we can use WH family question word. Simple answer, कोई परेशानी वाली बात नहीं है, एक आसान सा कुलिया अपने जहन में रख लें। कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जहां पे आपको उस क्वेश्चन का आंसर यस और नो करके स्टार्ट करना पड़ता है। आंसर, बात रिपीट कर रहा हूं, जहन नशीन कर लीजिएगा। कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनका आंसर जो है आपने यस या नो की सूरत में देना होता है, और कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिनका हमने यस और नो की सूरत में आंसर जो है वो नहीं स्टार्ट करना, वो हम रैंडमली स्टार्ट कर सकते हैं according to situation, according to state of sentence. आपने वहां पे WH वाला क्वेश्चन वर्ड यूज करना है जहां पे ये पॉसिबिलिटी हो कि आप इस क्वेश्चन का आंसर जो आप WH वाले क्वेश्चन वर्ड से यूज कर रहे हैं सेंटेंस स्ट्रक्चर बनाने में, उसके आंसर को आप यस और नो में डिफाइन कर सकें। आपने WH वाला क्वेश्चन वर्ड वहां पे यूज करना है जहां पे कोई पॉसिबिलिटी ना हो कि आप उसका आंसर यस या नो में बता सकें। अगर तो पॉसिबिलिटी नहीं है कि यस और नो में आंसर नहीं आएगा तो आप उसकी जगह पे WH question word use कर सकते हैं। अगर किसी क्वेश्चन के आंसर में यस और नो की पॉसिबिलिटी है कि ये क्वेश्चन के आंसर के स्टार्ट में यस और नो आएगा तो वहां पे आपने क्वेश्चन वर्ड को यूज नहीं करना। इसकी एग्जांपल ऐसे है, अगर मैं आपसे पूछूं व्हाट इज योर नेम, तो यहां पे WH वाला क्वेश्चन वर्ड है व्हाट, अब यहां पे आप ये तो नहीं कह सकते yes my name is, no, ये तो क्वेश्चन का आंसर ही नहीं है। क्वेश्चन का आंसर आएगा my name is Hammad Tufail. इसका मतलब ये है कि जब आपके पास सिचुएशन है, पॉसिबिलिटी है, स्टेट ऑफ सेंटेंस है कि आपका आंसर यस और नो से स्टार्ट नहीं होगा, वहां पे आप क्वेश्चन वर्ड यूज करेंगे। और अगर आपका स्टेट ऑफ सेंटेंस जो है वो ये बता रहा है कि आपका आंसर जो है वो यस या नो से स्टार्ट होगा, तो आप वहां पे डब्ल्यू एच वाला क्वेश्चन वर्ड नहीं यूज करेंगे। एग्जांपल्स हैं जी हमारे पास। अब सेंटेंस देखते हैं, अहमद एक अच्छा लड़का है। सादा सा सेंटेंस है जिसको हम इजीली ट्रांसलेट कर सकते हैं, Ahmad is a good boy. Ahmad एक अच्छा लड़का नहीं है, ये नेगेटिव आ गया, Ahmad is not a good boy. अब आप इन सेंटेंसेस के अकॉर्डिंग आप सेंटेंस स्ट्रक्चर को खुद ब खुद देखते जाइएगा। क्या अहमद एक अच्छा लड़का है, ये आ गया इंटेरोगेटिव। अब इंटेरोगेटिव में हम हेल्पिंग वर्ब जो है उसको पहले लिखते हैं, फिर सब्जेक्ट आता है और फिर ऑब्जेक्ट आता है। ये गुड जो है ये इसकी क्वालिटी को डिफाइन कर रहा है और बॉय जो है हमारे पास यहाँ पे ऑब्जेक्ट है। अब is Ahmad a good boy, ये हमारे पास इंटेरोगेटिव आ गया। अहमद कैसे एक अच्छा लड़का है, कैसे, अब कैसे आ गया है, यहाँ पे यस और नो वाली सिचुएशन नहीं है, तो यहाँ पे हम डब्ल्यू एच वाला फैमिली वर्ड जो है वो यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे कौन सा यूज होगा डब्ल्यू एच वाला फैमिली वर्ड, कैसे के लिए यूज होता है how. How Ahmad is a good boy. Ahmad क्यों एक अच्छा लड़का है, अब यहाँ पे आ गया क्यों, क्यों के लिए डब्ल्यू एच वाला फैमिली वर्ड है why, why Ahmad is a good boy. तो ये सिंपल एग्जाम्पल है आपके पास। नेक्स्ट है जी, आप घर पर हैं, you are at home, simple sentence है जिसकी हम इजीली ट्रांसलेशन कर सकते हैं। आप घर पर नहीं हैं, negative sentence, you are not at home. क्या आप घर पर हैं, यहाँ पे, अ, साइन ऑफ इंटरोगेशन आना है, sorry for that. Are you at home, आप घर पर क्यों हैं, why are you at home. आप घर पर किसके साथ हैं, with whom are you at home. With whom ये डब्ल्यू एच वाला क्वेश्चन वर्ड है, आर यू एट होम ये आपके पास इंटरोगेटिव सेंटेंस स्ट्रक्चर और ये आपके पास डब्ल्यू एच वाले क्वेश्चन वर्ड के साथ इंटरोगेटिव सेंटेंस की स्ट्रक्चर है। अब यहां पे आता है जी आप सुबह से घर पर हैं। अब सुबह से घर पर हैं, यहां पे ये कैटेगरी टू का सेंटेंस आ रहा है, तो कैटेगरी टू के सेंटेंस के अकॉर्डिंग यहां पे सेंटेंस स्ट्रक्चर को अगर हम देखें तो वो होगा you have been at home since morning. अब यहां पे था आप घर पर हैं, सिंपल सेंटेंस था, यहां पे सिंपल सेंटेंस के अकॉर्डिंग हमने ट्रांसलेशन कर दी इंग्लिश। अब यहां पे सुबह से घर पर हैं, टाइम की आप, अ, लिमिटेशन आ गई है, तो टाइम की या वक्त की कैद के साथ यहां पे हमारे पास हैव बीन के साथ सिंस और फॉर का यूज हो गया है। सिंस और फॉर का यूज ये डिस्कस किया है हमने, उसको देखें नहीं तो क्विक रिव्यू जो है नेक्स्ट स्लाइड में आपसे हो जाएगा।
आप सुबह से घर पर नहीं हैं, you have not been at home since morning. Have not been, helping verb के साथ नेगेटिव सेंटेंसेस में नॉट आएगा और हैव बीन के साथ हैव बीन नॉट नहीं आएगा, हैव नॉट बीन आएगा। क्या आप सुबह से घर पर हैं? Have you been at home since morning. क्या आप सुबह से घर पर नहीं हैं? Have you not been at home since morning. Helping verb जो है यहाँ पे क्वेश्चन वर्ड में पहले आ गया है, हेल्पिंग वर्ब जो है इंटेरोगेटिव सेंटेंस में पहले आ गया है और सब्जेक्ट के बाद नॉट लग गया है। यहाँ पे सिंस और फॉर का जो है क्विक रिव्यू देखते हैं। अब यहाँ पे सिंस कब यूज होता है और फॉर कब यूज होता है। Since is used when you want to specify the starting point of the action. किसी भी एक्शन के स्टार्टिंग पॉइंट के आपने बत-, बारे में बताना है कि ये काम जो है उस वक्त स्टार्ट हुआ है, तो वहां पे आप यूज करेंगे सिंस। और फॉर किस लिए यूज होता है? जब आपने ड्यूरेशन ऑफ एन एक्शन, जो एक एक्शन परफॉर्म किया गया उसके टोटल ड्यूरेशन के बारे में बताना है कि इतना अरसा हो गया, ये इतना टाइम हो गया, तब से ये काम हो रहा है या हो चुका है। अब इसकी एग्जांपल क्या है? I have been reading since morning, मैं सुबह से पढ़ाई कर रहा हूँ। She had been playing there since evening, वो शाम से वहां पर खेल रही है। I have been reading for three hours, मैं तीन घंटे से पढ़ रहा हूँ, मतलब यहाँ पे थ्री आवर्स बता दिया है, एक अरसा बता दिया, लिमिटेड टाइम बता दिया है, तो वहां पे फॉर यूज होगा। They have been running for one hour, वो एक घंटे से भाग रहे हैं या दौड़ रहे हैं, तो वहां पे एक टाइम पीरियड बता दिया, इसीलिए यहाँ पे फॉर यूज हुआ है। अब यहाँ पे ये वाली जो स्लाइड है इसमें डब्ल्यू एच वाले फैमिली वर्ड तो यूज हुए हैं, लेकिन जो हमने इस स्लाइड में देखा था कि कुछ स्पेशल केसेस ऐसे होते हैं जिनमें डब्ल्यू एच वाला फैमिली वर्ड जो होता है वो एज ए सब्जेक्ट काम करता है। तो ये स्लाइड जो है ये इस स्पेशल केस के अकॉर्डिंग सेंटेंस स्ट्रक्चर है, उसको देखते हैं। यहाँ पे है जी हमारे पास सेंटेंस, कौन बैठा हुआ है, कौन बैठा हुआ है, कोई शख्स बैठा है लेकिन ये नहीं पता कौन बैठा है। अब यहां पे अगर हम देखें तो कौन बैठा हुआ है, तो कौन जो है यहां पे हमारे पास सब्जेक्ट भी है, लेकिन कौन के लिए जो इंग्लिश ट्रांसलेशन में वर्ड यूज होता है वो है हु। और अगर हम हु को देखें तो ये हमारा डब्ल्यू एच वाला क्वेश्चन वर्ड है। अब यहां पे हमें ये पता लग रहा है कि डब्ल्यू एच वाला क्वेश्चन वर्ड यहां पे एज अ सब्जेक्ट यूज हो रहा है, ना कि क्वेश्चन वर्ड के तौर पे ये यूज हो रहा है। तो यहां पे इसकी सेंटेंस में ट्रांसलेशन क्या होगी? हु इज सिटिंग, कौन बैठा हुआ है, कौन कौन बैठा हुआ है, कौन कौन के लिए हम यूज करते हैं हु ऑल आर सिटिंग। वहां किसका भाई है, वहां किसका भाई है, वहां आ गया हमारे पास ऑब्जेक्ट। सब्जेक्ट क्या है यहां पे आ गया किसका भाई, whose brother is there, whose brother is there. अब हुज जो है ये क्वेश्चन वर्ड है डब्ल्यू एच वाला, तो ये यहां पे एज अ सब्जेक्ट यूज हो रहा है। वहां कौन सी पेंट रखी हुई है, which pant is kept over there, which pant, which pant, which is WH family question word.
आप में से कितने ऑफिस में हैं? आप में से, आप लोगों में से कितने ऑफिस में हैं? How many of you, आप में से कितने, ये आपके पास आ गया WH वाला family word as a subject. How many of you are in the office? Class में किसका भाई बैठा है? किसका भाई, किसका, whose brother is sitting in the class. मेज पर कितने पैसे पड़े हुए हैं? How much money is lying on the table. How much, how is a family word question, WH family word question, तो यहां पे एज अ सब्जेक्ट यूज हो रहा है। तो आज के हमने इस लेक्चर में ये देखा है कि WH वाले फैमिली वर्ड क्वेश्चन है, वो वाले क्वेश्चन वर्ड्स हम किस तरीके से यूज कर सकते हैं, कब हम WH वाला क्वेश्चन वर्ड यूज कर सकते हैं और कब हम यूज नहीं कर सकते, कब हम WH वाला क्वेश्चन वर्ड जो है एज अ सब्जेक्ट यूज कर सकते हैं और इनको सेंटेंस स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग किस तरीके से प्लेस किया जाता है।